नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे कोरोना काल के दौरान मरीजों की दी जा रही दवा remdesivir के बारे में। बिहार में दिन प्रतिदिन कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में वृद्धि हो रही है। ऐसे में कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए महत्वपूर्ण दवा remdesivir की कालाबाजारी की खबरें भी मीडिया में खूब चल रही है। बताया जा रहा है कि इस दवा के मूल्य से ज़्यादा पैसे में इसे बेचा जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों का कहना है कि आप कालाबाजारी करने वाले लोगों के नाम बताइए, हम उस पर कार्रवाई करेंगे। ऐसे में आइए जान लेते हैं यह दवा कोरोना काल में कितना कारगर है। हिंदुस्तान अखबार में छपी खबर के अनुसार remdesivir दवा को लेकर जितना हाहाकार मचा है, वह संक्रमित मरीजों के मौत के जोखिम को कम करने में कारगर नहीं है। को बता दें कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना के इलाज के लिए जिस remdesivir के साथ ही चार अन्य तरह की दवाओं का जिक्र करते हुए कहा है कि इसके तथ्य चौंकाने वाले हैं। आपको बता दें कि remdesivir, hydroxychloroquine समेत चार दवाओं का मरीजों के उपचार में सबसे ज्यादा उपयोग किया जा रहा है, पर शोध में पाया गया है कि ये दवाएं मौत का जोखिम घटाने में बिल्कुल ही कारगर नहीं है। इन दवाओं को लेकर डब्ल्यू एच ओ के सॉलिडेटरी ट्रायल के तहत कोविड नाइन्टीन के उपचार में उपयोग की जा रही चार सर्वाधिक प्रचलित दवाओं में remdesivir, hydroxychloroquine, लोपिनवीर, रिटोनावीर और इंटरफेरॉन बीटा वन ए का अध्ययन दुनिया के तीस अस्पतालों में किया गया, जिसमें चार सौ पाँच अस्पतालों के ग्यारह हजार दो सौ छियासठ संक्रमित मरीजों को शामिल किया गया। इस अध्ययन में वैज्ञानिकों ने remdesivir, hydroxychloroquine, लोपिनवीर, रिटोनावीर और इंटरफेरॉन बीटा वन ए दवाओं के अध्ययन से उपचार किए जा रहे मरीजों का अध्ययन किया, जिसमें remdesivir दवा पाने वाले मरीजों की अवस्था को लेकर पांच बार फॉलोअप किए गए ताकि इस पर सर्वाधिक प्रचलित दवा के असर की सही सही जानकारी सामने आ सके। शोध में जो नतीजे सामने आए हैं वो प्रारंभिक स्तर के हैं, पर ये दवाओं पर गंभीर सवाल खड़े करते हैं। शोध की माने तो remdesivir समेत चार सर्वाधिक उपयोग में की जाने वाली दवाओं के जरिए मरीजों में वेंटिलेशन की आवश्यकता को कम नहीं किया जा सकता, न ही इन दवाओं से मृत्यु के जोखिम को कम करने में कोई मदद मिलने के रुझान मिले हैं। इतना ही नहीं, जिन मरीजों को hydroxychloroquine या फिर इंटरफेरॉन बीटा वन ए दी जा रही है कि बचने की संभावना पाई गई है। इधर ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के महामारी विशेषज्ञ ने डब्ल्यू एच ओ के इस अध्ययन के बारे में कहा है कि यह वैज्ञानिकों और चिकित्सकों के लिए बहुत बड़ा खतरा साबित होगा। उन्होंने कहा कि शोध में सभी दवाओं का समग्र अध्ययन हुआ। हमें उम्मीद थी कि अन्य दवाओं के मुकाबले remdesivir का प्रदर्शन बेहतर होगा, पर इसमें मरीजों के उपचार में कोई विशेष लाभ न मिलता बेहद निराशाजनक है। गौरतलब है कि अभी यह एक प्री प्रिंट शोध है, इसकी समीक्षा होनी बाकी है। पिछले साल जब कोरोना महामारी की शुरुआत हुई थी, उस समय remdesivir दवा का क्लिनिकल ट्रायल हुआ था। इसमें यह पाया गया था कि इस दवा के इस्तेमाल से रोगियों के ठीक होने का समय पंद्रह दिन से घटकर ग्यारह दिन हो गया है। इसके बाद इस दवा की मांग दुनिया भर में बढ़ गई। यह अध्ययन अमेरिकी एजेंसियों के द्वारा किया गया था। तब इस दवा के इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए उस समय के अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कई बयान दिए थे। दवा निर्माता कंपनी गिलियड ने कहा था कि जब तक महामारी चलेगी वह इस दवा के निर्माण के लाइसेंस पर कोई रॉयल्टी नहीं लेगी। साल 2020 में मई के आसपास भारत सरकार ने भी इस दवा के आधिकारिक उपयोग को मंजूरी दे दी थी। फिलहाल भारत में इस दवा की भारी कमी की खबरें मीडिया में चल रही है। आपको बता दें कि इस दवा का सरकारी अस्पतालों में भी चोरी की खबरें सामने आई हैं। खासकर भोपाल के एक अस्पताल से दवा चोरी की बात सामने आई है। तो ये थी कोरोना मरीजों को दी जा रही दवा remdesivir के बारे में जानकारी। और भी कोविड को लेकर ऐसे ही जानकारी के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।